नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है ब्रजेज गोस्वामी और आप देख रहे हैं न्यूज रूम पोस्ट आप में से कई लोगों ने OTT प्लेटफॉर्म पर मौजूद लोगप्रिय टीवी सीरीज ब्लैक मिरर जरूर देखी होगी यह सीरीज हमें एक ऐसे हैरतंगेज फ्यूचर को दिखाती है कि तकनीक के विकास का इनसानों के वहवार पर क्या असर पड़ता है टीवी सीरीज के एक एपिसोड में उस भविस को दिखाया गया है जहां एक इनसान तकनीक की गिरप्त में आकर वर्चुल और वास्विक दुनिया के बीच फर्क भूल जाता है हमारा भविस भी कुछ ऐसा ही होने वाला है अब हम एक मेटावर्स की दुनिया में कदम रखने जा रहे हैं जहां पर वास्विक दुनिया के साथ एक आभासी दुनिया भी होगी इसी कड़ी में आज हम जानेंगे कि Metaverse क्या है और भविस्य की इस तकनीक के आने के बाद क्या वाकई हम वास्त्विक और वर्चुल दुनिया में फर्क भूल जाएंगे तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि Metaverse क्या है Metaverse इंटरनेट के उस चनल का विकास है जहां पर वास्त्विक ताको एक वर्चुल रूप दिया जाएगा इस वर्चुल दुनिया में हमारे आपके और कई लोगों के वर्चुल आवतार या कहें प्रतिर्यूप होंगे जिनसे हम 3D रूप में इंटरेक्ट करेंगे हाला कि Metaverse पर एक दूसरे के साथ वर्चुल रूप से मिलने के लिए हमारे पास AR यानि Augmented Reality या VR यानि वर्चुल रियालिटी हैटसेट का होना बहुत जरूरी होगा आज दुनिया की बड़ी टेक जाएंट कंपनिया Metaverse में Billions of Dollars का इंवेस्ट कर रही है आज जिस तरह हम वास्त्विक दुनिया में एक दूसरे के साथ मिलते जुलते हैं उसी तरह Metaverse की दुनिया में हम समवर्धित वासिक्ता यानि Augmented Reality में एक दूसरे के साथ मिलना जुल करेंगे और इतना ही नहीं इस वर्चुल दुनिया में हम और हमारे दोस्तों के वर्चुल 3D अवतार्स होंगे जिनके साथ हम Metaverse में कुछ भी कर सकेंगे जैसा कि हम वास्त्विक दुनिया में कर सकते हैं यहां हम अपने रहने के लिए वर्चुल घर और जमीन खरी सकेंग Metaverse पर हम अपने दोस्तों के साथ डिस्को में नज्वाय कर सकेंगे उनके साथ खेल का लुप्त पर उठा सकेंगे फिल्में देख सकेंगे हाला कि इन सब चीजों को अंजाद नेने के लिए हमारे पास AR यानी VR बॉक्स का होना जरूरी होगा तो हमारी इस वीडियो में फि हुआ है